नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज की इस वीडियो में हम NEET IIT से रिलेटेड वीडियो लेकर आए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लोटनिक गति। विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम लोटनिक गति होती क्या है, लोटनिक गति के दौरान कुल गतिज ऊर्जा कितनी होती है और विभिन्न पिंडों जैसे गोला हो, ठोस गोला, बेलन, चकती, वलय, इनकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, इसकी हम चर्चा करेंगे। और साथ में हम देखेंगे कि किसी नत समतल से यदि किसी पिंड को लुढ़काया जाता है तो नत समतल के निम्नतम बिंदु तक पहुंचने में लगा समय कितना होगा, साथ में निम्नतम बिंदु पर वेग और एक्सेलरेशन क्या होंगे, इसकी भी आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और अंत में इन सब पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी हम देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो ये जो वीडियो है वो लोटनिक गति पर आधारित होगा। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सबसे पहले मैं यहां पर चर्चा करूंगा लोटनिक गति होती क्या है। विद्यार्थियों, हमने रेखीय गति और घूर्णन गति दोनों पढ़ी है। रेखीय गति के अंदर पिंड स्थानांतरीय गति करता है और उस दौरान जो पिंड है उस पर लगने वाला कुल बल आघूर्ण जीरो होता है, लेकिन बल जीरो नहीं होता। तो वो जो गति है, बल जब जीरो नहीं होता तब जो गति होती है वो रेखीय गति होती है, ठीक है, स्थानांतरीय गति होती है। देखो, स्थानांतरीय गति के लिए कई बार एक समान वेग से यदि पार्टिकल गति कर रहा है तो भी वो स्थानांतरीय गति होगी, उस कंडीशन में बल भी जीरो हो जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर आप समझें कि यदि कोई पिंड रेखीय और घूर्णन गति दोनों गति एक साथ में करता है तो उस गति को हम लोटनिक गति कहते हैं, लोटनिक गति कहा जाता है। तो घूर्णन गति और रेखीय गति जब दोनों साथ साथ में होगी ना, तब लोटनिक गति होगी। चलिए देख लेते हैं। यदि कोई पिंड यदि कोई पिंड कोई पिंड रेखीय एवं घूर्णन दोनों गतियां दोनों गतियां साथ साथ करें तो पिंड की गति पिंड की गति लोटनिक गति कहलाती है, लोटनिक गति कहलाती है।
उस गति को हम लोटनिक गति कहते हैं। ओके, जैसे मेरे पास में ये कोई पिंड है और ये कोई सतह है जिसके ऊपर ये लोटनिक गति कर रहा है, तो लोटनिक गति के अंदर क्या होगा, जो पिंड है वो किसी वेग v से भी गति करेगा और यहाँ पर ये इधर घूर्णन गति भी करेगा, दोनों गतियां एक साथ साथ में होगी। देखिए यहां पर ये जो पृष्ठ की सतह है और इसका जो संपर्क बिंदु है, दोनों के मध्य कोई आपेक्षिक गति नहीं होती, दोनों के बीच में कोई आपेक्षिक गति नहीं होती, क्योंकि जैसे ये वाला बिंदु है, फिर अगले ही क्षण अगले वाला बिंदु इसके संपर्क में आएगा, फिर अगला वाला बिंदु संपर्क में आएगा। हालांकि यहां पर घर्षण बल काम कर रहा है, घर्षण बल काम कर रहा है, लेकिन घर्षण के द्वारा कोई ऊर्जा या कार्य नहीं होता, ऊर्जा ह्रास भी नहीं होता और घर्षण के द्वारा कोई कार्य भी नहीं होता। इसको क्लियर कर लें, यहां पर घर्षण की वजह से ही लोटनिक गति क्रिएट होती है। चलिए मैं आपके सामने रख देता हूं, लोटनिक गति के उत्पन्न होने का कारण क्या है, घर्षण है। तो घर्षण के कारण ही कारण ही लोटनिक गति क्रिएट होती है, लोटनिक गति उत्पन्न होती है, लोटनिक गति उत्पन्न होती है। लेकिन यहां पर इस लाइन को भी, ये भी महत्वपूर्ण है, लेकिन घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य, घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य, किया गया कार्य एवं ऊर्जा ह्रास, ऊर्जा ह्रास शून्य होता है। अब ऐसा क्यों होता है, उसके पीछे रीजन देखना, क्या रीजन है, क्योंकि जो पिंड का संपर्क बिंदु है और सतह है, दोनों के बीच में कोई आपेक्षिक गति नहीं होती, दोनों के मध्य सापेक्षिक गति नहीं होती, इसलिए ऊर्जा ह्रास भी नहीं होता और घर्षण के विरुद्ध किया गया कार्य भी शून्य होता है। चलिए देखें महत्वपूर्ण लाइन क्या है कि वस्तु व सतह के संपर्क बिंदु के मध्य, वस्तु व सतह के संपर्क बिंदु के मध्य, संपर्क बिंदु के मध्य सापेक्षिक गति नहीं होती है, सापेक्षिक गति नहीं होती है।
सापेक्षिक गति नहीं होती है। क्लियर हो जाना चाहिए। अब विद्यार्थियों हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहां से मैं बात करूंगा यहां पर निकाय की कुल ऊर्जा की, कुल गतिज ऊर्जा की। तो यहां पर आप ध्यान दें कि निकाय घूर्णी गति भी कर रहा है और लोटनी गति भी कर रहा है, तो दोनों की गतिज ऊर्जाओं का हम योग कर देंगे। देखिए लोटनिक गति में कुल गतिज ऊर्जा, लोटनिक गति में कुल गतिज ऊर्जा, कुल गतिज ऊर्जा क्या होगी? कुल गतिज ऊर्जा को मैं यहां पर के एन से पुट कर रहा हूं। किससे लिख रहा हूं? के एन। ये नेट काइनेटिक एनर्जी है और ये जो नेट काइनेटिक एनर्जी है वो ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी दोनों की योग के बराबर होती है। ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है एक बट्टा दो M V square, half M V square, और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी एक बट्टा दो आई ओमेगा स्क्वायर होता है। आई यहां पर जड़त्व आघूर्ण, ओमेगा कोणीय वेग, एम द्रव्यमान और वी है रेखीय वेग। ओके, इसे हम क्या लिख सकते हैं? के एन बराबर एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर प्लस एक बट्टा दो जड़त्व आघूर्ण को हम द्रव्यमान गुणा घूर्णन त्रिज्या के वर्ग के रूप में लिख सकते हैं, ऐसे पुट किया जा सकता है। और कोणीय वेग को क्या लिख सक, लिखा जा सकता है? We upon में आर लिखा जा सकता है। तो देखिए जो जड़त्व आघूर्ण है वो एम के स्क्वायर लिख सकते हैं और ओमेगा बराबर we upon में आर लिख सकते हैं। ये दोनों ही फॉर्मूलों का मैंने यहां पर प्रयोग किया है। तो जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है वो कितनी आ जाएगी? हाफ एम वी स्क्वायर, और यहां पर रह गया वन, यहां पर एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर मैंने कॉमन ले लिया, तो यहां पर क्या रह गया? के स्क्वायर बट्टे में आर स्क्वायर रह गया। देखो मैंने यहां पर तीन चार के दिखाए हैं, ये के के एन है कुल गतिज ऊर्जा। ये जो स्मॉल के आप देख रहे हैं ये घूर्णन त्रिज्या है। क्या है? घूर्णन त्रिज्या, रेडियस ऑफ जायरेशन इसको कहा जाता है, और अलग-अलग पिंडों के लिए इसकी वैल्यू अलग-अलग होती है। ओके, मैं यहां पर अलग-अलग पिंड, यहां पर वलय, चकती, गोला, ठोस गोला, बेलन, इन सब के लिए जो कुल गतिज ऊर्जा है उसको आपको बताता हूं कितनी कितनी हमें मिलेगी। चलिए देख लेते हैं।
देखिए यदि के का मान आ जाए तो हम के एन का मान लिख सकते हैं, एम वी स्क्वायर के पदों में पुट कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं हम इनकी तल के लंबवत और घूर्णन अक्ष से गुजरने वाली अक्ष के रेस्पेक्ट कुछ पिंडों के जड़त्व आघूर्ण में पुट कर रहा हूं। मैं सबसे पहले ले रहा हूं वलय। वलय के साथ में हम ले सकते हैं खोखला बेलन, खोखला बेलन, क्योंकि दोनों का ही अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण क्या होता है, सेम होता है। इन दोनों का ही जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, एम आर स्क्वायर होता है, एम आर स्क्वायर। तो देखिए यहां से जो घूर्णन त्रिज्या है वो द्रव्यमान के गुणा में जो भी राशि है उसका अंडरूट कर दीजिए। द्रव्यमान के गुणा में जो भी राशि है उसका क्या कर दीजिए, अंडरूट कर दीजिए। तो घूर्णन त्रिज्या क्या हो जाएगी, यहां पर आर हो जाएगी। घूर्णन त्रिज्या यहां पर क्या हो जाएगी, आर। अब इसके लिए मैं कुल गतिज ऊर्जा भी पुट करूंगा, तो कुल गतिज ऊर्जा क्या आ जाएगी, ये फॉर्मूला हमारे सामने पड़ा है। कुल गतिज ऊर्जा देखिए के एन, ये कैपिटल के है, के एन बराबर half M V square one plus K का मान आर के बराबर, तो आर स्क्वायर बटा आर स्क्वायर कितना हो गया, वन हो गया, दो से दो कट गया, एम वी स्क्वायर आ गया, एम वी स्क्वायर। फिर इसी प्रकार से खोखले बेलन के लिए और वलय के लिए सेम है। फिर मैं बात करता हूं यहां पर चकती, सिक्का, और चकती के साथ में आप ठोस बेलन भी ले सकते हैं। क्या लिया जा सकता है, ठोस बेलन भी लिया जा सकता है। ये आगे आगे अभी इस वीडियो में भी यूज में आएंगे, तो इसको इन चीजों को क्लियर करें कि भाई घूर्णन त्रिज्या इन पिंडों की क्या क्या होगी, यहीं पर क्लियर कर ले। वलय या खोखले बेलन की जो घूर्णन त्रिज्या वो कैपिटल आर होगी। फिर मैं चकती की बात करता हूं, तो चकती के लिए उसकी मुख्य अक्ष और तल के लंबवत जो अक्ष है उसके रेस्पेक्ट जड़त्व आघूर्ण half M V M R square होता है, और घूर्णन त्रिज्या कितनी हो जाएगी, एम के गुणा में क्या आर स्क्वायर बटा दो, तो घूर्णन त्रिज्या हो जाएगी उसके अंडरूट के बराबर, तो आर बट्टे में अंडरूट दो। देन यहां से क्या मिल जाएगा, के एन बराबर एक बट्टा दो M V square one plus, इस के की जगह मैं क्या रख दूं, आर बट्टे में अंडरूट दो का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर बट्टे में दो, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, एक प्लस एक बट्टा दो तीन बट्टा दो आ गया, तीन बट्टा दो गुणा एक बट्टा दो कितना आ जाएगा, तीन बट्टे में चार आ जाएगा, तीन बट्टे में चार, तो के एन बराबर आ जाएगा three by four M V square. Okay, फिर आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहां पर ले रहा हूं ठोस गोला, ठोस गोला और ठोस गोले के व्यास के रेस्पेक्ट जो जड़त्व आघूर्ण है वो दो बट्टा पांच एम आर स्क्वायर होता है, दो बट्टा पांच एम आर स्क्वायर होता है। तो यहां से के बराबर कितना निकलेगा, के बराबर निकल गया अंडररूट में दो बट्टा पांच आर, और जब अंडररूट में दो बट्टा पांच आर हमें घूर्णन त्रिज्या मिल रही है तो के एन कितना मिलेगा, एक बट्टा दो M V square one plus square करेंगे तो अंडररूट हट जाएगा, आर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, दो बट्टा पाँच आ गया, दो बट्टा पाँच रह जाएगा। तो पाँच और दो सात, सात बट्टे में पाँच, तो सात बट्टे में दस आ जाएगा, सात बट्टे में दस। कैलकुलेशन कर लीजिए। यदि यहां पर मैं खोखला गोला ले लेता हूं, यहां पर क्या ले लें हम, खोखला गोला, तो खोखला गोला लेंगे तो आई बराबर कितना आएगा, दो बट्टे में तीन M R square. K equal to कितना आ जाएगा, अंडररूट में दो बट्टे में तीन आर. रख दीजिए फॉर्मूले में, इसी फॉर्मूले में हम यदि पुट कर दें के की वैल्यू, स्मॉल के की वैल्यू, देन हमें क्या मिल जाएगा, half M V square one plus, इसका स्क्वायर करेंगे तो आर से आर कट जाएगा, दो बट्टा तीन ही रह जाएगा। तो दो बट्टा तीन से पांच बट्टा तीन, पांच बट्टा छह आ जाएगा, पांच बट्टा छह एम वी स्क्वायर। ओके, तो जब कोई पिंड लोटनिक गति करता है तो देखिए यहां पर सबसे ज्यादा जो गतिज ऊर्जा होती है वो क्या होती है, वलय की होगी या खोखले बेलन की होगी। ये पॉइंट सात पाँच एम वी स्क्वायर, ये पॉइंट सात, तो ये एक है, ये पॉइंट सात पाँच है, तो ये पाँच बट्टा छः, तो ये पॉइंट आठ के समथिंग। उसके पश्चात आएगी खोखले। देखिए सबसे ज्यादा गतिज ऊर्जा किसकी होगी, खोखले बेलन या वलय की। फिर उसके पश्चात किसकी आएगी, उसके पश्चात गतिज ऊर्जा होगी खोखले गोले की। फिर उसके पश्चात किसकी होगी, चकती की, चकती की, और फिर अंत में ठोस गोले की। ओके, तो ये इनकी गतिज ऊर्जाएं हैं विद्यार्थियों। अब इसके पश्चात हम लेते हैं एक नत तल, नत समतल, और वहां से हम पिंड को लुढ़काएंगे और लुढ़काने के पश्चात हम कुछ रिलेशन आपके लिए लेकर आएंगे, एक एक करके वो समझ लेते हैं।
लोटनिक गति में ही अब हम एक यहां पर एक टॉपिक देखेंगे, नत समतल पर पिंड की लोटनिक गति। देखिए हमारे पास में इस तरीके से एक नत समतल है, ये हमारे पास में एक नत समतल है, इसका क्षितिज के साथ में जो कोण है वो है थीटा और ऊंचाई है इसकी एच। नत तल की जो लंबाई है वो है एस, लंबाई कितनी है एस। और यहां पर हम एक स्मॉल एम द्रव्यमान का, देखिए पिंड का जो द्रव्यमान है, पिंड का द्रव्यमान वो है स्मॉल एम, पिंड की त्रिज्या वो हम कैपिटल आर लेकर चलेंगे। क्या लेकर चल रहे हैं? Capital R. नति कोण या नत समतल का क्षितिज के साथ में बनाया गया कोण वो थीटा, और ऊंचाई यहां पर कितनी ऊंचाई से गिराया जा रहा है? स्मॉल एच ऊंचाई से गिराया जा रहा है। ये मैंने कुछ बेसिक जानकारी आपके सामने रख दी है। देखिए यहां से जब ये पिंड लुढ़केगा तो यहां पर ये लुढ़क रहा है, बिना फिसले गति कर रहा है, फिसलना नहीं चाहिए। उस कंडीशन में हमारे पास में कुछ रिलेशन आएंगे, वो हम देखेंगे। इसकी रेडियस कितनी है? Capital R. तो ये यहां पर स्थानांतरीय गति कर रहा है, साथ में घूर्णन गति भी हो रही है, स्थानांतरीय गति भी हो रही है और साथ में क्या हो रही है? घूर्णन गति भी हो रही है। ओके, घूर्णन और स्थानांतरित दोनों गति हो रही है, इट मीन्स यहां पर लोटनिक गति हो रही है। यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। विद्यार्थियों, ऊर्जा संरक्षण नियम से यहां पर यांत्रिक ऊर्जा संरक्षित रहती है। इस बिंदु के ऊपर, इस स्थान के ऊपर इसमें स्थितिज ऊर्जा संग्रहित रहती है और जैसे ही यहाँ पर क्षितिज तल पर पहुंचेगा तो सारी की सारी जो स्थितिज ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगी। तो हमें एक रिलेशन प्राप्त होता है यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण से। यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण से जो स्थितिज ऊर्जा है एम जी एच, ये सारी की सारी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगी। और यहाँ पर जो पिंड है वो स्थानांतरीय और घूर्णन दोनों गति कर रहा है, इट मीन्स लोटनिक गति कर रहा है। और लोटनिक गति के दौरान जो गतिज ऊर्जा होती है वो half M V square into one plus K square by R square होती है। ये हमारे पास में है यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण से गतिज ऊर्जा। अब मैं बात करता हूं यहां पर पिंड का वेग, पिंड का वेग, पिंड का वेग क्या होगा, v बराबर, यहां से m से m क्या हो जाएगा, कट जाएगा, दो इधर गुणा हो जाएगा, तो टू जी एच बट्टे में क्या आ गया, one plus K square by R square, ये आ गया। और we square बराबर आया, ये v बराबर क्या आ जाएगा, अंडररूट कर देंगे इसका, हम क्या कर दिया हमने, अंडररूट कर दिया। तो यहां से हमें देखिए क्या निष्कर्ष मिला है कि v है वो समानुपाती होता है एक बट्टे में one plus K square by R square के। ये रिजल्ट निकल गया। हालांकि फॉर्मूला तो यही है, अपना मेन जो सूत्र है वो ये है, ठीक है, वेग का सूत्र आ चुका है। अब मैं यहां पर बात करता हूं एक्सेलरेशन की, पिंड का त्वरण, पिंड का एक्सेलरेशन क्या होगा। जैसे ये है निम्नतम बिंदु पर, कौन से बिंदु पर है, निम्नतम बिंदु पर h ऊंचाई चल लेगा। यहां से जब यहां पर आएगा तब इस पिंड की जो वेलोसिटी है वो v, एक्सेलरेशन a और लगने वाला जो समय है t, ये तीन चीज हम ज्ञात करेंगे। तो एक्सेलरेशन क्या होगा, एक्सेलरेशन के लिए हम गति के समीकरणों का प्रयोग करेंगे। V स्क्वायर बराबर u square plus two A S, यही होगा। देख लेते हैं, v का मान हमने निकाल लिया है, u जीरो लेंगे, s कितना होगा, यहां से s निकालो तो देखिए लंब हमें पता है h, कर्ण और लंब के बीच में एक रिलेशन होता है साइन थीटा, तो h बट्टे में s, तो s बराबर आ गया h बट्टे में साइन थीटा। देखो क्या आ जाएगा, v स्क्वायर का जो मान है वो कितना है, टू जी एच बट्टे में one plus K square by R square बराबर ये zero plus two A S का मान कितना है, एच बट्टे में साइन थीटा, एच बट्टे में क्या है, साइन थीटा। तो यहां से हमें ए चाहिए, एच से एच क्या हो गया, कैंसिल, एच से एच क्या हो गया, कैंसिल, दो से दो भी क्या हो गया, कैंसिल। यहां साइन थीटा इधर गुणा कर दूं तो ए बराबर आ गया G sine theta upon one plus K square by R square आ गया। तो ये एक्सेलरेशन आ गया, और एक्सेलरेशन का मान है वो one plus K square by R square के व्युत्क्रमानुपाती होता है। फिर मैं बात करूं समय, निम्नतम बिंदु पर पहुंचने में लगा समय, तो समय के लिए v बराबर u plus A T, u plus A T, इस वाले फॉर्मूले से निकाल लेते हैं। v का मान हमें पता है। चले मैं इधर पुट कर रहा हूं, यहां पर V का मान कितना है, v का फॉर्मूला ये रहा, तो अंडररूट में टू जी एच बट्टे में one plus K square by R square, ये तो है v का मान। U का मान जीरो, a का मान अभी अभी हमने निकाला है, क्या निकाला है, g sine theta upon one plus K square by R square, और इनटू में हमारे पास में है t, तो t बराबर कितना आ जाएगा, जो कुछ कटपीट रहा है उसे काट पीट देते हैं, t बराबर देख लीजिए, देखिए यहां से टू एच तो पड़ा ही है, तो ये टू एच तो अंडररूट में है ही है, जी से आधा जी कट गया तो बट्टे में जी आ गया, ठीक है। यहां से इसकी घात पूरी एक है, इसमें आधी है, आधी घात बच जाएगी, ऊपर चली जाएगी तो one plus K square by R square, ये इन सब की घातें आधी है, बस यही आएगा और क्या, ये आ गया टी। तो ये one plus K square by R square के अंडरूट के समानुपाती होता है समय। ओके, तो ये तीन रिलेशन निकले, एक, दो और तीन। अब यदि आपको ये पूछा जाए कि यहाँ से हम एक चकती को, एक वलय को, एक गोले को, बेलन को, जैसे हमारे पास में चार पांच वस्तुएं हैं, वही जो सममित वस्तुएं मैंने अभी थोड़ी देर पहले उनके लिए घूर्णन त्रिज्या की वैल्यू बताई थी, तो उनमें सबसे ज़्यादा वेग किसका होगा या सबसे कम वेग किसका होगा, दोनों ही क्वेश्चन है। सबसे कम वेग किसका होगा, सबसे ज़्यादा। देखो सबसे ज़्यादा जिसका वेग होगा वो सबसे पहले पहुंचेगा, सबसे ज़्यादा वेग होगा वो सबसे पहले पहुंचेगा, सबसे कम समय लेगा, ठीक है, आगे बात समझ में। और जिसका वेग सबसे कम होगा उसको सबसे ज़्यादा समय लगेगा। चलिए अभी देख लेते हैं क्या आता है, हमें क्या मिलता है। मैं यहां पर लेता हूं सबसे पहले वलय, वलय ले लीजिए, खोखला बेलन ले लीजिए। वलय और खोखले बेलन दोनों को यहां से आप लुढ़का रहे हैं, तो देखिए इनके लिए K square by R square का मान क्या हो जाएगा। मैं के की बात करता हूं तो के का जो मान है वो आर के बराबर होगा। के का मान किसके बराबर होगा, आर के बराबर। तो K square by R square है वो एक होगा, के स्क्वायर बाई। तो यहां से क्या क्या मिलने वाला है हमें, v बराबर, v क्या मिल जाएगा, देखो ये होगा, मैं एक बार इन सबकी वैल्यू पुट कर देता हूं K square by R square की। फिर दूसरे नंबर पर मैं बात करता हूं चकती। चकती, इसके स्थान पर आप चकती भी ले सकते हैं, ठोस बेलन भी ले सकते हैं, ठोस बेलन। और इनके लिए जो के का मान है वो आर बट्टे में अंडररूट दो होता है और के स्क्वायर बाई are square की जो वैल्यू है वो एक बट्टा दो होती है। ठीक है, फिर मैं बात करता हूं इसके पश्चात ठोस गोले की। ठोस गोले की, तो ठोस गोले के लिए के का जो मान है वो अंडररूट में दो बट्टे में पांच आर होता है। देन यहां से क्या हो जाएगा, K square by R square बराबर दो बट्टे में पांच हो जाएगा। अंत में हम बात करते हैं खोखले गोले की। तो खोखले गोले के लिए देखिए के का जो मान है वो अंडररूट में दो बट्टा तीन आर होगा और यहां से हम K square by R square को पुट कर देंगे तो दो बट्टा तीन आ जाएगा। अब यहां पर हम देखें, इनमें से हम समझेंगे यहां से कि किसका वेग सबसे ज्यादा होगा, सबसे वेग कम किसका होगा। तो यहां पर देखें इसका मान तो एक है ही, इसका मान ये जीरो पॉइंट पाँच और ये जीरो पॉइंट चार, ठीक है, और ये आ गया जीरो पॉइंट छः पॉइंट छः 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 ऐसे आ गया। तो सबसे ज़्यादा मान वलय और चकती के लिए है और सबसे कम मान है ठोस गोले के लिए। तो यहां पर देखिए ये वाली राशि जितनी छोटी होगी वेग उतना ही ज्यादा होगा। तो वेग सबसे ज्यादा किसका होगा, ठोस गोले का वेग होगा। ठोस गोले का वेग सबसे ज्यादा, और सबसे कम वेग किसका होगा, वलय और खोखले बेलन का होगा। ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया इस फॉर्मूले से। K square by R square का मान सबसे कम, उसका मान वी का मान उसके लिए सबसे ज्यादा। तो सबसे कम मान किसके लिए है, ठोस गोला। तो ठोस गोला सबसे ज्यादा वेग वाला होगा और वलय और खोखला बेलन सबसे कम वेग वाला होगा। ये क्लियर हो गया। फिर बात करते हैं एक्सेलरेशन की। तो एक्सेलरेशन में भी सेम ही है, K square by R square सबसे ज्यादा, उसके लिए एक्सेलरेशन सबसे कम। तो K square by R square किसका ज्यादा? सबसे ज्यादा वले और खोखले बेलन का, तो उनका एक्सेलरेशन सबसे कम और गोले का एक्सेलरेशन सबसे ज्यादा। सबसे ज्यादा समय कौन लगाता है, सबसे कम समय कौन लगाता है, वो देखिए। अब वेग का उल्टा हो जाएगा, तो के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर सबसे ज्यादा होगा वले का, तो वले को सबसे ज्यादा समय लग रहा है, तो सबसे पहले कौन पहुंचेगा? वो तो ये तो सबसे लास्ट में पूछेगा, समय ज्यादा लग रहा है, इट मीन सबसे लास्ट में पहुंचेगी वलय और खोखला बेलन। सबसे पहले कौन पहुंचेगा जिसका मान सबसे कम है, वो ठोस गोला। तो नत समतल से यहां से ठोस गोले को, वलय को, चकती को, इन सबको लुढ़का रहे, तो सबसे पहले कौन पहुंचेगा? ठोस गोला पहुंचेगा। तो इन तीनों ही फॉर्मूलों का प्रयोग करते हुए हमारे पास में ऐसे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं कि सबसे पहले कौन पहुंचता है, बाद में कौन पहुंचता है, इनका क्रम भी पूछ लेते हैं। तो विद्यार्थी यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं यहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन लेता हूँ, उससे हम इन सब चीज़ों को ज़्यादा बेटर तरीके से समझेंगे। कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन यहाँ पर अब देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, एक गोला थीटा नति कोण वाले, एक गोला है थीटा नति कोण वाले नत समतल पर नीचे की ओर लुढ़क रहा है। तली पर पहुंचने पर गोले का एक्सेलरेशन क्या होगा? देखिए एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हम जानते हैं, ए बराबर g sine theta upon one plus K square by R square. और गोले के लिए जो K square by R square है, ठोस गोले के लिए दो बट्टा पांच होता है। देन यहां से कितना हो जाएगा, g sine theta upon one plus दो बट्टा पांच, तो यह हो गया सात बट्टा पांच, पांच ऊपर चला जाएगा, सात नीचे रह जाएगा, जी साइन थीटा। ये हमें मिल चुका है ए। क्या मिल गया है? ए प्राप्त हो गया है, ए मिल गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कैपिटल एम द्रव्यमान एवं कैपिटल आर त्रिज्या का एक ठोस बेलन एल लंबाई तथा एच ऊंचाई के नत समतल पर बिना फिसले नीचे की ओर लुढ़क रहा है। तली पर पहुंचने पर इसके द्रव्यमान के अंदर का वेग क्या होगा? अब की बार हमें वेग पूछा है और बेलन दिया हुआ है, ठोस बेलन दिया हुआ है। तो देखिए वेग का फॉर्मूला भी अभी अभी हमने आपको बताया क्या था, v बराबर अंडररूट में two G H upon one plus K square by R square. और ठोस बेलन के लिए K square by R square का मान एक बट्टा दो होता है। कितना होता है? एक बट्टा दो, बिना पिछले लुढ़क रहा है। तो v बराबर two G H, two G H बट्टे में one plus one by two, ये आ गया।
ये प्राप्त हो गया है। देन यहां से कितना मिल जाएगा, v बराबर चार बट्टा तीन जी एच प्राप्त हो जाएगा। ओके, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है कि 10 ग्राम द्रव्यमान का एक सिक्का एक क्षैतिज मेज के अनुदिश से 6 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की गति से लुढ़क रहा है, इसकी कुल गतिज ऊर्जा क्या होगी। लुढ़क रहा है तो लोटनी गति कर रहा है, और लोटनी गति के दौरान जो कुल गतिज ऊर्जा है उसका फॉर्मूला हमारे पास में था के एन बराबर half M V square one plus K square by R square. और हम ये जानते हैं कि सिक्का, सिक्का एक चकती की भांति है। चकती के लिए K square by R square का मान कितना होता है, एक बट्टा दो, एक बट्टा दो होता है। देन कितना प्राप्त हो जाएगा, के एन इक्वल टू एक बट्टा दो M V square one plus, चलिए सबकी वैल्यू ही रख दीजिए, एम और वी भी हमें दे रखा है ना। एम का मान तो कितना है 10 ग्राम, मतलब 10 गुणा दस की घात माइनस तीन। वी का मान कितना है 6 सेंटीमीटर, वी का मान कितना है 6 सेंटीमीटर, तो 6 गुणा दस की घात माइनस दो का स्क्वायर, फिर one plus one by two. तो यहां से क्या आ जाएगा एक बट्टा दो, यहां से आ गया तीन बट्टा दो, यहां से आ गया छह गुणा छह, यहां से आ गया दस की घात, इन दोनों को मिलाकर दस की घात माइनस दो, दस की घात यहां से माइनस की चार, माइनस की चार और माइनस की दो, माइनस की छह आ गया। तो यहां से ये तीन बार में, यहां से ये भी तीन बार में, नौ, नौ को तीन से गुणा करेंगे सत्ताईस गुणा दस की घात माइनस छह जूल, और ये आ गया सत्ताईस माइक्रोजूल कुल गतिज ऊर्जा। ये समझ में आ जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्मॉल एम द्रव्यमान और स्मॉल आर त्रिज्या का एक गोला क्षितिज तल पर यू वेग से बिना फिसले लुढ़क रहा है, गति कर रहा है। यदि यह गोला ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर लुढ़के वह ऊंचाई जहां तक जाएगा। देखिए इसके ठीक सामने यदि नत समतल आ जाता है तो ये कितनी ऊंचाई तक जाएगा ये हमें पूछा है। देखो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बेटर तरीके से समझ लीजिए। यह ऐसे है, ऐसे, और यहां पर ये लुढ़क रहा है यू वेग से। कितने वेग से लुढ़क रहा है? यू वेग से ये लुढ़क रहा है। हमें ये पूछा कि यहां से ये लुढ़कता लुढ़कता कितनी ऊंचाई तक जाएगा। मैं कंसीडर कर लेता हूं एच ऊंचाई तक जाएगा। कितनी ऊंचाई तक जाएगा? एच ऊंचाई तक जाएगा, बिना फिसले लुढ़क रहा है। तो देखिए इसकी जो गतिज ऊर्जा है, तो गतिज ऊर्जा बिना फिसले लुढ़क रहा है तो इसकी गतिज ऊर्जा कितनी है, एक बट्टा दो M U square one plus K square by R square.
आर की जगह यहाँ पर स्मॉल आर है तो स्मॉल आर पुट कर लेंगे, और क्या, बराबर सारी की सारी गतिज ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगी। अधिकतम ऊंचाई पर इसमें सिर्फ और सिर्फ गतिज ऊर्जा जीरो और स्थितिज ऊर्जा रहेगी, सिर्फ और सिर्फ कौन सी ऊर्जा रहेगी, स्थितिज ऊर्जा। तो यहां से ये एच ज्ञात करना है, तो एम से एम क्या हो गया, कैंसिल हो गया, एच बराबर क्या आ गया, यू स्क्वायर बट्टे में दो G one plus K square by R square. और देखिए यहां पर हमें इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, गोला, गोला दे रखा है, तो गोले के लिए K square by R square की वैल्यू कितनी होती है, दो बट्टा पांच। तो यहां से एच बराबर क्या आ जाएगा, यू स्क्वायर बट्टे में टू जी वन प्लस दो बट्टे में पांच, तो ये आ गया सात बट्टे में पांच यू स्क्वायर बट्टे में टू जी, तो ये हो गया दस, सात बट्टे में दस U square by G. Okay, तो विद्यार्थी यह क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। कुछ न्यूमेरिकल हमने लोटनी गति पर आधारित देखे। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट हैं, न्यूमेरिकल हैं, वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। विद्यार्थियों अब हम एनसीईआरटी पर आधारित और जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर है उन पर आधारित क्वेश्चन लेकर आएंगे। आप हमारे साथ में यूं ही बने रहिए। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।